नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel VLE hub में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि जो इंश्योरेंस की सर्विसेज अवेलेबल है हमारे डिजिटल सेवा पोर्टल के ऊपर, जो कि C S C B L E हमारे जितने भी दोस्त हैं जो प्रोवाइड करवा रहे हैं सी CSC से इंश्योरेंस की सर्विसेज, उनको जो है क्या कमीशन मिलती है और क्या कमीशन STRUCTURE रहता है, कितना परसेंट हमें कमीशन मिलता है टू व्हीलर के ऊपर, फोर व्हीलर के ऊपर या कोई और अदर अगर हम गाड़ी का इंश्योरेंस करते हैं तो उनके ऊपर किस तरीके से हमें जो है CSC के द्वारा इंश्योरेंस दिया सॉरी इसका इंश्योरेंस का कमीशन दिया जाता है। क्या कोई ऐसा VLE है जिसने rap exam या VLE insurance का जो है एग्ज़ाम नहीं दिया हो और वो इंश्योरेंस की सर्विस कोई यूज़ कर सकता है? तो आज हम कुल मिला के तीन बात, तीन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि VLE जो रैप और इंश्योरेंस जिन्होंने एग्ज़ाम पास किया है वो कौन-कौन सी जो सर्विसेज दे सकते हैं। हाँ, दूसरी हम बात करेंगे कि ऐसे VLE जिन्होंने ना तो रैप का एग्ज़ाम दिया है, ना VLE insurance को ही उन्होंने जो है रजिस्टर किया है और ना ही उसका एग्ज़ाम दिया है, क्या कोई वो इंश्योरेंस की सर्विस जो है अपने कस्टमर को प्रोवाइड करवा सकते हैं। और तीसरी हम बात करेंगे कि कितना कमीशन STRUCTURE हमारा रहता है। तो दोस्तों जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही कर लें प्रेस बेल आइकन को, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, वरना हमारी नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाएगी। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो और जान लेते हैं कितना है कमीशन STRUCTURE इंश्योरेंस की सर्विसेज के ऊपर, कितना मिल जाता है हमें कमीशन। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक नोटिफिकेशन जो है हमें CSC की तरफ से आया हुआ है, हम उसके ऊपर क्लिक कर लेंगे। मंथली मैगजीन करके आती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि insurance product available on digital Seva portal. तो ये इन्होंने लिखा हुआ है कि कौन-कौन से इंश्योरेंस प्रोडक्ट जो हैं डिजिटल सेवा के ऊपर अवेलेबल हैं और कौन से प्रोडक्ट्स जो हैं अवेलेबल हैं रैप्स के लिए। तो यहाँ पर सारे लिखे हुए हैं, लाइफ इंश्योरेंस, मोटर, क्रॉप, फायर वगैरह वगैरह करके। तो यहाँ पर लिखा है कि इंश्योरेंस प्रोडक्ट कौन सा है और कौन सा प्रोडक्ट जो है हमारा एक आ, कौन बेच सकता है इस प्रोडक्ट को, यानी कि इंश्योरेंस प्रोडक्ट यानी कि जैसे लाइफ इंश्योरेंस है, इसको कौन VLE जो है सेल कर सकता है। तो यहाँ पर रैप और VLE insurance दोनों ही लोग जो हैं, चाहे रैप के होंगे चाहे VLE insurance का जिन्होंने एग्ज़ाम दिया होगा, वो लोग इस सर्विस को सेल कर पाएंगे, यानी कि लाइफ इंश्योरेंस बेच पाएंगे। अब आता है लाइफ इंश्योरेंस रिन्यूअल की बात करें, जैसे कि किसी ने ऑलरेडी इंश्योरेंस करवाया हुआ है, उसने अपने यहाँ पे आके प्रीमियम जमा करवाना है, तो ऐसी सर्विस कौन लोग कर सकते हैं? सारे के सारे VLE, जितने VLE हैं वो सारे के सारे VLE service का फ़ायदा उठा सकते हैं। वो सारे जो है इंश्योरेंस सर्विस को रिन्यूअल कर सकते हैं, चाहे उन्होंने रैप का एग्ज़ाम दिया है या VLE insurance का एग्ज़ाम दिया है, नहीं दिया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो सारे के सारे लोग जो है रिन्यूअल भर सकते हैं।
मोटर इंश्योरेंस की बात करें, वो चाहे कंप्रीहेंसिव हो गया चाहे थर्ड पार्टी हो गया, तो ये लोग वही कर पाएंगे जिन लोगों ने रैप और VLE insurance का एग्ज़ाम दिया हुआ है। फायर इंश्योरेंस में भी हम देखेंगे तो रैप और VLE insurance वाले ही कर पाएंगे। Personal accidental insurance, health insurance, travel insurance, ये सारे के सारे रैप और VLE insurance वाले लोग ही कर पाएंगे। क्रॉप इंश्योरेंस की बात करें तो वो सारे VLE कर पाएंगे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता कि rap exam दिया है, VLE insurance में रजिस्ट्रेशन किया है कि नहीं किया, लेकिन वो सारे के सारे लोग जो हैं क्रॉप इंश्योरेंस कर पाएंगे। फार्मर पैकेज पॉलिसी की बात करें तो सिर्फ वही लोग कर पाएंगे जो रैप और VLE insurance में रजिस्टर किए हुए हैं, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया हुआ है और जो लोग इसका जो है सर्टिफिकेट हासिल कर चुके हैं और उनको ये सारी सर्विसेज अवेलेबल हो पाएंगी। तो हम बात करेंगे अगर कि लाइफ इंश्योरेंस रिन्यूअल की और क्रॉप इंश्योरेंस की, इसके लिए सारे VLE हैं वो एलिजिबल हैं। इसमें उनको किसी को भी जो है कोई एग्ज़ाम दिए बिना ही ये दोनों सर्विसेज का वो यूज़ कर सकते हैं। बाकी जितनी भी सर्विसेज हैं उसके लिए या तो आपको रैप का एग्ज़ाम पास किया होना चाहिए या तो आपको VLE insurance का एग्ज़ाम पास किया होना चाहिए, तो ही आप लोग जो हैं बाकी जो है इंश्योरेंस प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब कमीशन की। तो कमीशन की अगर बात करें तो दोस्तों प्रोडक्ट वाइज जो COMMISSION STRUCTURE है वो इस तरीके से दिया गया है कि अगर हमारी motor COMPERIHENSIVE की बात करें तो अगर गाड़ी हमारी है जिसकी एज बिटवीन हो ज़ीरो टू थ्री इयर्स, यानी कि जो तीन साल तक हो अभी खरीदी हुई, उसके ऊपर अगर अदर देन टू व्हीलर होगी तो फिफ्टीन परसेंट कमीशन मिलेगी और अगर टू व्हीलर होगी तो seventeen point five percent commission मिलेगी। किसके ऊपर? ओडी के ऊपर। अब ओडी क्या है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक इंश्योरेंस की कापी हमारे पास, हम इसके ऊपर आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको ओडी मिल जाएगा, यानी कि ऑन डैमेज प्रीमियम। तो यहाँ पर हम देखेंगे ऑन डैमेज प्रीमियम जो बेसिक है वो है हमारा फोर सेवन फाइव, लेकिन हमें बेसिक को नहीं देखना होता है, हमें देखना होता है नेट को। तो हम नेट पे आके देखेंगे तो नेट ऑन ओडी हमारा है थ्री सेवेंटी सेवन। तो ये टू व्हीलर है तो इसके ऊपर हमें दोस्तों मिल जाएगी कमीशन जो है टू व्हीलर के ऊपर कमीशन मिल जाता है हमें सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। तो हम इसका सेवनटीन पॉइंट फाइव निकाल लेते हैं, तो कैलकुलेटर ले लेते हैं। यहाँ पर सेवनटीन पॉइंट फाइव को डिवाइड कर लेंगे, seventeen point five divided by hundred, ये बन गया जीरो पॉइंट वन सेवन। मल्टीप्लाई कर लेंगे इसको थ्री सेवन सेवन से, तो ये बन गया sixty five point nine seven five. ठीक है दोस्तों, sixty five point nine seven five जो है हमें इसके ऊपर कमीशन मिल जाएगा अगर ये गाड़ी हमारी क्या होगी, तीन साल के अंदर अंदर होगी। लेकिन अब इस गाड़ी की बात करें तो मैन्युफैक्चर हुई है टू थाउजेंड सिक्सटीन की, यानी कि थ्री हंड्रेड जो है तीन साल से ज़्यादा हो चुकी है, चार साल की हो चुकी है। तो इस गाड़ी पे हमें क्या कमीशन मिलने वाली है उसकी अगर बात करें तो हम यहाँ पे फिर से वापस आ जाते हैं और नीचे आके देखते हैं।
Age of vehicle four years onward, चार साल से ऊपर जब कोई व्हीकल हो जाती है तो इसके ऊपर क्या मिलता है कमीशन, तो उसको हम देख लेंगे। तो ये आएगा हमारा अदर देन टू व्हीलर होगा तो fifteen percent of O D plus two point five percent जुड़ जाता है इसमें थर्ड पार्टी, यानी कि पहले होता सिर्फ फिफ्टीन परसेंट था ओडी के ऊपर, लेकिन अब चार साल से जब गाड़ी पुरानी हो जाती है तो उसके ऊपर fifteen percent of O D plus two point five percent of third party मिल जाता है। तो इसी तरीके से टू व्हीलर के ऊपर सेम रहता है ओडी का seventeen point five percent of O D, लेकिन इसमें भी two point five percent of third party जुड़ जाता है। तो आइए इसकी भी एग्जांपल देख लेते हैं किस तरीके से होगा। ये हमारा ओडी है, ओडी इसका हमने देखा था वो सेम सेम आ रहा है जो हमारा सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। तो इसकी बात करेंगे तो ये आएगा हमारा sixty five point nine seven five, जैसे कि हमने कैलकुलेटर में निकाला था। अब हम थर्ड पार्टी को देख लेते हैं, थर्ड पार्टी क्या है इसकी। थर्ड पार्टी हमारी ये आ गई सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी, ठीक है दोस्तों। सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी पे अगर हम देखेंगे तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी का टू पॉइंट फाइव परसेंट हमें निकाल लेना है। टू पॉइंट फाइव डिवाइड बाय अगर हम कर लेंगे इसको हंड्रेड तो बन जाएगा ये हमारा zero point zero two five. Multiply इसको कर लेंगे हम सेवन हंड्रेड ट्वेंटी के साथ, क्यों थर्ड पार्टी सेवन ट्वेंटी थी तो ये उनके अठारह रुपये, यानी कि अब अठारह में हमने प्लस कर लेने हैं जो हमारे क्या थे sixty five point nine seven five, तो ये मिल जाएगा हमें eighty three point nine seven five commission. तो इस तरीके से दोस्तों ये जो है CSC के द्वारा जो है कमीशन दिया जाता है किसके ऊपर, motor COMPERIHENSIVE INSURANCE के ऊपर। तो आशा करता हूँ ये समझ में आ गया होगा अभी तक कि आपको motor COMPERIHENSIVE पे कमीशन किस तरीके से मिल रहा है। अब मोटर थर्ड पार्टी की बात करते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की गाड़ी होगी थर्ड पार्टी, उसके ऊपर हमें टू पॉइंट फाइव ज़ीरो ही मिलेगा थर्ड पार्टी के ऊपर। health insurance की बात करें तो इसके ऊपर फिफ्टीन परसेंट कमीशन मिल जाता है हमें। फायर इंश्योरेंस की बात करें तो sixteen point fifty percent commission मिल जाता है। और उसके बाद मैरीना कार्गो पे सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी और अलग अलग कमीशंस जो है हमारी पर्सनल एक्सीडेंटल पे सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी, फार्मर पैकेज पे सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी, हॉस्पिटल कैश के ऊपर सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी, ट्रैवल इंश्योरेंस के ऊपर सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी। और क्रॉप इंश्योरेंस अगर हम करते हैं तो पर फार्मर के ऊपर हमें थर्टी रुपीज़ कमीशन मिल जाता है। ये फिक्स है, इसमें परसेंटेज का कोई हिसाब नहीं है, थर्टी रुपीज़ पर फार्मर। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि इस तरीके का कमीशन STRUCTURE अभी तक आपको किसी ने बताया नहीं होगा, समझाया नहीं होगा। तो अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक ज़रूर कर दें, और अगर वीडियो अच्छी लगती है हमारी आपको तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।